मिठा मिठा गाना गाती इसकी बोली सबको भाती बागों और वनों में रहती बोलो बोलो क्या कहलाती जी हाँ बिल्कुल सही आपने सही पहचाना आज हम बात कर रहे हैं मधूर गीत काने वाले एक पक्षी बुलबुल की क्या तुमने कभी बुल्बुल देखी है बुल्बुल को पहचानने का एक सरल तरीका है यदि तुम्हें कोई चिडिया तेज आवाज में बोलती हुई मिले तो उसकी पूँच को देखो यदि पूँच के नीचे वाली जगे लाल हो तो समझो वह चिडिया बुल्बुल है जब वह उड़े तो पूँच का सिरा भी ध्यान से देखना बुल्बुल की पूँच के सिरे का रंग सफेद होता है उसका बाकी शरीर भूरा और सिर का रंग काला होता है बुल्बुल उची आवाज में बोलती है बुल्बुल को हम लोगों से कोई डर नहीं लगता तुम्हें शायद एक बुल्बुल ऐसी भी मिले जिसके सिर पर काले रंग की कलगी हो उसे सिपाही बुल्बुल कहते है बुल्बुल पीपल या बरगत के पेड़ पर कीडे मकौ और फल भी खाती है अमरूत के बगीचे या मतर के खेत पर बुल्बुल काफी जोर से हमला करती है वह अपना घोंसला सूखी हुई घास और छोटे पोधों की पतली जड़ों से बुनती है घोंसला अंदर से एक सुन्दर कटोरे जैसा दिखता है बुल्बुल एक बार में दो या तीन अंडे देती है उसके अंडे हलके गुलाबी रंके होते हैं तुम उन्हें ध्यान से देखो तो तुम्हें उन पर कुछ लाल कुछ भूरी और कुछ बैंगनी बिंदिया दिखाई देंगी तो बच्चों क्या आपने बुल-बुल देखी है क्या आप भी अपने माता पिता से बुल-बुल के बारे में बाते करना चाहेंगे अपने अध्यापिका से अपने बढ़ों से बाते करिए और बुल-बुल के बारे में और भी बहुत सारी बातों का पता लगाईए बुल-बुल के बारे में कुछ अद्भुत और रोमान चक बाते हम भी आपके तरह मधुरावाज में गाना गाकर दिखाईए